Hello students, first class subject computer. बच्चे हमने फिफ्थ लेसन का जो फर्स्ट कीबोर्ड की टॉपिक्स थे, जिसमें थे हमारे अल्फ़ाबेटिकल कीज़ और न्यूमेरिक कीज़, ये हमने कर लिया था। और बेटा अब हम करेंगे स्पेशल कीज़। तो बेटा फर्स्ट इसकी प्रैक्टिस है, देखो colour the alphabet keys that spell your name. बेटा हमें कीबोर्ड की पिक दी गई है, बेटा उसके ऊपर अल्फ़ाबेट भी लिखे हुए हैं like A B C D. तो बेटा जैसे कि my name is Raman और मेरा नाम मैं R A M A N. तो बेटा मैंने कीबोर्ड, इस कीबोर्ड की पिक में जिस लेटर से मेरा नाम होता है मैं उन लेटर्स को कलर करूँगी, ठीक है। सेम ऐसे ही बेटा आपने जैसे अपना नेम जिस लेटर्स पर आता है तो आपने उन लेटर्स को कलर करना है। कलर बेटा आप अपनी चॉइस से भी कर सकते हो। Special keys. The keyboard also has some special keys for specific task. बच्चे जैसे न्यूमेरिक कीज़ भी हो गया, अल्फ़ाबेट कीज़ भी हो गया, लेकिन कीबोर्ड में और भी बहुत सारी कीज़ होती हैं। तो बेटा बाकी कीज़ को हम स्पेशल कीज़ भी बोलते हैं। लाइक देखो बेटा हम कुछ लेटर्स लिखना चाहते हैं और वर्ड के बीच हमने स्पेस देनी है तो हम स्पेस बार से देंगे। तो स्पेस बार जो है ये हमारी स्पेशल कीज़ है। कुछ लिखते हुए हमें हमसे गलत टाइप हो गया हो और हमें उसको रेज़ करना हो, डिलीट करना हो, तो बेटा ये भी स्पेशल कीज़ हैं और एरो के साइंस भी स्पेशल कीज़ हैं। नेक्स्ट आता है बच्चे space bar keys. Space bar keys जो होती है बच्चे सबसे लॉन्गेस्ट कीज़ होती है कीबोर्ड में। The space bar keys is use to add blank space between letters, words and numbers. बेटा जैसे हमने लेटर्स लिखना है और बीच में स्पेस देनी है तो हम वो स्पेस बार की हेल्प से देंगे। It is the longest key on the keyboard. To type my bag with a space in between the two words, press these keys. बेटे जैसे हमने माई बैग लिखना है, हम एम टाइप करेंगे, वाई टाइप करेंगे और इसके बीच बेटा हम स्पेस देंगे और स्पेस हम किल पे किसकी हेल्प से देंगे, स्पेस बार की हेल्प से। तो बेटा हम एक बार स्पेस बार प्रेस करेंगे और उसके बाद बेटा हम टाइप करेंगे B A G bag. Next is enter keys. बेटा जो माई बैग था इसमें हमने स्पेस देनी थी और ये एक ही लाइन में लिखना था, लेकिन बेटा जो हमें नेक्स्ट वर्ड दिया गया है वो लेटर्स हमने ऊपर नीचे लिखना है।
The enter keys is pressed to jump the cursor to the next line. बेटा जो एंटर कीज़ होती है वो नेक्स्ट लाइन पे जंप करती है। There are two enter keys on a keyboard. बेटा कीबोर्ड में टू एंटर कीज़ होती हैं। मान लीजिए बेटा एक लेटर हमने फर्स्ट लाइन पे लिखना है और सेकंड लेटर हमने इससे नेक्स्ट लाइन में लिखना है, थर्ड लेटर हमने उससे भी नेक्स्ट लाइन में लिखना है। तो बेटा इसीलिए हमें अगर नेक्स्ट लाइन की ज़रूरत पड़ती है तो इसके लिए हम एंटर को प्रेस करेंगे। बेटा जब हम एंटर को प्रेस करेंगे तो जो हमारा कर्सर होगा वो नीचे लाइन में आ जाएगा, नेक्स्ट लाइन में आ जाएगा। To type tree and fruit in separate lines. बेटा जैसे कि हमें दिया गया है कि हमने फ्रूट एंड ट्री को अलग अलग लाइंस में लिखना है, तो बेटा इसके लिए हम पहले ट्री लिखेंगे, टी आर डबल ई। बेटा कीबोर्ड में इसे प्रेस करने के बाद हम एंटर कीज़ टाइप करेंगे, प्रेस करेंगे, उसके बाद हम लिखेंगे फ्रूट। बेटा जब हम ट्री लिखेंगे इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे तो एंटर प्रेस करने के बाद जो हमारा कर्सर है वो नेक्स्ट लाइन में नीचे आ जाएगा और उसके बाद हम फिर से लिखना शुरू कर देंगे। और बेटा अगर फ्रूट के बाद भी हमें वाटर लिखने को कहा जाता है तो हम फ्रूट के बाद फिर एंटर प्रेस करेंगे, जो हमारा कर्सर है वो उससे भी नेक्स्ट लाइन में आ जाएगा, तो फिर हम वाटर टाइप कर देंगे। तो बेटा जो हमारी स्पेस बार होती है वो टू वर्ड्स को बीच में स्पेस देने के लिए यूज़ की जाती है और जो एंटर कीज़ होती है वो नेक्स्ट लाइन में जंप करने के लिए यूज़ की जाती है। और बेटा ये आपका होमवर्क है, fill in the blanks and the true false. बेटा अगर कुछ नहीं समझ आया हो तो आप लाइव क्लास में पूछ सकते हो। Thank you students, have a nice day.